तो आईपीएल शुरू हो चुका है और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं dream11 ऐप के बारे में। dream11 पे आप कैसे खुद की Team create कर सकते हो, कैसे आप फैंटेसी क्रिकेट खेल सकते हो dream11 के ज़रिए। देखो, बहुत सारी फैंटेसी ऐप्स हैं, आप वहां भी Team create कर सकते हो, लेकिन जो बड़ा प्राइस है वो सिर्फ dream11 पे है। रैंक वन आने पे एक करोड़ का प्राइस है और इसी पे Team कैसे बनानी है, dream11 पे Team कैसे बनाते हैं, सब चीज़ें आज dream11 के बारे में हम आपको बताएंगे। फ़ोन की स्क्रीन पे चलेंगे और स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे कि dream11 पे Team जो है वो कैसे बनाते हैं।
तो आईपीएल शुरू हो चुका है। आईपीएल के जो बचे हुए मैच थे 2021 आईपीएल के, वो अब मैच फिर से शुरू हो चुके हैं। और आईपीएल में आप dream11 के ऊपर Team कैसे क्रिएट कर सकते हो, आज हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। अब जब आप dream11 पे आओगे, अकाउंट बना लोगे, आप dream11 डाउनलोड कर लोगे, उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे जितने भी मैचेस, अपकमिंग मैचेस हैं, उनकी आपको लिस्ट देखने को मिल जाएगी। अगर आपको क्रिकेट की अच्छी नॉलेज है तो आप फैंटेसी क्रिकेट खेल सकते हो यहाँ पे। अब जैसे कि अपकमिंग मैच लिखा हुआ है, आज रात को मैच होने वाला है, ये दो घंटे में होने वाला ये मैच है और ये मैच होगा दिल्ली कैपिटल्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच में। तो हमें Team create करनी है, तो हम इस मैच पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे कॉन्टेस्ट आ जाएंगे, ठीक है। कॉन्टेस्ट क्या होते हैं, कई तरह के कॉन्टेस्ट होते हैं। एक तो मेगा कॉन्टेस्ट होता है जो इक्कीस करोड़ रुपए का है, ठीक है। इसमें जो इसका जो प्राइस पूल है वो इक्कीस करोड़ रुपए का है, जैसे कि आप देख सकते हो। और ये एक नौ करोड़ रुपए का है और इसके लिए आपको चार रुपये लगेंगे, इसके लिए तीन रुपये लगेंगे, वेरी कर सकता है सबके लिए, ठीक है। वैसे फोर्टी नाइन रुपये फीस होती है और तो डिस्काउंट भी आपको मिल जाता है कभी-कभी। और यहाँ पे और कितने बहुत सारे हैं, ओनली फॉर बिगनर। अगर आप पहली बार खेलना चाह रहे हो तो आप, मैं कहूँगा आप फ्री वाला खेलो, ठीक है। प्रैक्टिस करो पहले और तभी आप जो है ज्वाइन करो ऐसे कॉन्टेस्ट को। लेकिन अब बात कर लेते हैं कि Team कैसे बनानी है, Team कैसे बनाते हैं। मेन चीज़ है Team कैसे बनाते हैं। तो अब मान लो हमें ये इक्कीस करोड़ वाला कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे सिंपली और यहाँ पे फोर रुपी है ना, तो फोर रुपी पे हमने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे आ गया Team बनाने के ऑप्शंस आ गए हैं सब चीज़ें। मैं कुछ चीज़ें आपको बता देता हूँ इसमें क्या होता है। मैक्सिमम सेवन प्लेयर एक Team के आप ले सकते हो, सात से ज़्यादा प्लेयर एक ही Team के आप नहीं ले सकते, सिर्फ सात ले सकते हो। और यहाँ पे प्लेयर आप चूज़ करते जाओगे, हंड्रेड क्रेडिट मिलता है आपको और इस हंड्रेड क्रेडिट के अंदर, इस हंड्रेड पॉइंट्स के अंदर आपको सभी प्लेयर्स लेने होते हैं अपनी Team के अंदर। तो मैं आपको बताता हूँ कैसे Team बनानी है। तो पहला जो हमें सेक्शन देखने को मिल रहा है ये है विकेट कीपर का सेक्शन।
तो यहाँ पे विकेट कीपर आप सिलेक्ट कर सकते हो, एक से चार तक विकेट कीपर सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन आप जब भी Team बनाओ पूरी अच्छी रिसर्च करके Team बनाओ, एक परफेक्ट Team बनाओ। दुबई में मैच हो रहे हैं, दुबई में पिच, दुबई में पिछली बार भी आईपीएल हुआ था, वहाँ क्या क्या टीम्स का क्या क्या स्कोर रहा था एक दूसरे के खिलाफ, सब चीज़ें आप पिछली चीज़ें भी जानो, हर प्लेयर की आपको नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। सब चीज़ें आपको पता होंगी तो आप एक अच्छी Team खुद से क्रिएट कर लोगे, नहीं तो आपको भी हमारे इस चैनल पे अपकमिंग वीडियोस मिल सकते हैं टीम्स के, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। लेकिन अब अब बात कर लेते हैं, वन से लेके चार विकेट कीपर सिलेक्ट कर सकते हो, पहला ऑप्शन ये है। लेकिन चार विकेट कीपर कोई सिलेक्ट नहीं करता, मैच के अंदर सिर्फ एक विकेट कीपर होता है, आपको एक विकेट कीपर सिलेक्ट करना है। Team मैं अभी आपको सिर्फ बनाने के लिए समझा रहा हूँ, आप इस Team के साथ मत जाना। तो हम यहाँ पे एक विकेट कीपर सिलेक्ट कर लेते हैं, मान लो हमने ऋषभ पंत को ले लिया विकेट कीपर। अब चलते हैं ऊपर बैट वाले ऑप्शन पे, नेक्स्ट पे। तो यहाँ पे आगे बैटिंग, तो बैटिंग साइड आ चुकी है। बैटिंग साइड के अंदर क्या है, आपको बैट्समैन मिल जाएंगे और यहाँ पे लिखा हुआ है तीन से लेके छः बैट्समैन आप सिलेक्ट कर सकते हो, कम से कम तीन होने ही चाहिए और मैक्सिमम आप छः सिलेक्ट कर सकते हो। तो अब यहाँ पे हम एक बैलेंस Team अगर आपको बनानी है तो यहाँ पे आपके पास चार से लेके पाँच बॉलर होने चाहिए, डिपेंड करता है कौन कौन सी टीम्स का मैच है। तो हम यहाँ पे सिर्फ तीन बॉलर ही सिलेक्ट करें, तीन बैट्समैन ही सिलेक्ट करेंगे। तो हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम ऋषभ ऋषभ पंत को ले लेते हैं यहाँ पे। तो हमने ऋषभ पंत को सिलेक्ट कर लिया, डेविड वार्नर को ले लेते हैं हम, और यहाँ पे हम ले लेते हैं मनीष पांडे को। मैं ये सिर्फ आपको समझाने के लिए Team बना रहा हूँ कि Team बनाते कैसे हैं, आप इस Team के साथ मत जाना। और Team हम जब भी बना के वीडियो डालेंगे तो पूरी रिसर्च के साथ डालेंगे। और यहाँ पे अब देखो ऑलराउंडर का सेक्शन आ गया। ऑलराउंडर भी बेहद ज़रूरी होते हैं किसी भी मैच के लिए। तो ऑलराउंडर भी यहाँ पे आप एक से लेके चार तक सिलेक्ट कर सकते हो। एक से लेके चार विकेट कीपर थे, एक से लेके चार ऑलराउंडर है। तो ऑलराउंडर भी एक बहुत ज़रूरी है, दोनों टीम्स के आपके पास ऑलराउंडर होने ही चाहिए। तो हम एक मार्कस स्टोइनिस को ले लेते हैं दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से, और अक्षर पटेल भी दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से हैं। जेसन होल्डर को ले लेते हैं। दो हमने ले लिए ऑलराउंडर, तीन हमारे एक विकेट कीपर हो गया, तीन बैट्समैन हो गए, दो ऑलराउंडर हो गए, टोटल छः प्लेयर हो गए। पांच बॉलर सिलेक्ट करेंगे हम, क्योंकि बॉलिंग भी बहुत ज़रूरी होती है किसी मैच में। कभी कभी जल्दी विकेट्स निकल जाते हैं, तो एक अच्छी बैलेंस Team आपके पास होनी चाहिए। और जब भी कोई मैच हो दोनों Team को आप अच्छे से रिव्यू कर लें, किस किस के बॉलर, कौन कौन से बॉलर्स हैं, क्या क्या उनका मतलब एक्शन है, सब चीज़ें उनके बारे में जान लें आप। और यहाँ पे अब पांच बॉलर हम सिलेक्ट करेंगे। हमने एक सनराइजर्स हैदराबाद के राशिद खान को ले लिया है, यहाँ पे रबाडा को ले लिया दिल्ली की तरफ से, नोच को ले लिया है दिल्ली की तरफ से, अवेश खान को दिल्ली की तरफ से ले लिया है। एक अब हम और लेंगे सनराइजर्स हैदराबाद के बॉलर, जिनको हम लेंगे वो हैं भुवनेश कुमार। तो अब कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारी Team आ चुकी है। अब Team का पूरा Team तो बन गई, सिर्फ टीम बनाना ही ज़रूरी नहीं है, यहाँ पे वाइस कैप्टन और कैप्टन का रोल आता है जब आप टीम बना लेते हो, और वही सबसे ज़रूरी चीज़ है। अगर आपकी टीम में आपने वाइस कैप्टन और कैप्टन बिल्कुल सही प्लेयर को सिलेक्ट किया है तो आपको डबल पॉइंट्स मिलते हैं कैप्टन के, आपको टू एक्स पॉइंट्स मिलते हैं अगर कैप्टन आपका अच्छा परफॉर्म करता है क्रीज पे, और वाइस कैप्टन के आपको इतने पॉइंट्स मिलते हैं। तो मतलब वाइस कैप्टन और कैप्टन के पॉइंट्स बहुत ज़रूरी हैं। अब यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन भी आपको सोच समझ के बनाना है अपनी टीम में, ठीक है। आपको क्या लगता है कौन सा प्लेयर बेटर परफॉर्मेंस देगा, तो आपको कैप्टन के वाइस कैप्टन ज़रूर बनाना है, ये चीज़ आप स्किप मत कर देना, ये चीज़ भूल मत जाना। तो यहाँ पे हम शिखर धवन को कैप्टन बना देते हैं और वाइस कैप्टन हम बनाएंगे बॉलर को, और बॉलर हम बनाएंगे यहाँ पे अवेश खान को वाइस कैप्टन बनाएंगे। तो अब सेव टीम पे जब आप क्लिक करोगे तो सेव हो जाएगी आपकी टीम और आप ज्वाइन कर सकते हो अपना कॉन्टेस्ट जो हमने वो चार रुपये जो 21 करोड़ वाला कॉन्टेस्ट था वो हमने ज्वाइन किया है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। टीम आपकी रेडी हो चुकी है। इस तरह से आप अपनी टीम बना सकते हो और टीम प्रीव्यू भी आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे आपकी टीम का प्रीव्यू आ चुका है, आपके पास कौन-कौन से। यहाँ पे ऋषभ पंत को आपने वाइस कैप्टन लिया, सॉरी विकेट कीपर लिया है, शिखर धवन बैट्समैन है, आपको कैप्टन बनाया आपने उनको, मनीष धवन, डेविड वार्नर आपने बैट्समैन लिए हैं सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से, मार्कस स्टोइनिस दिल्ली की तरफ से ऑलराउंडर, जेसन होल्डर सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से ऑलराउंडर, और नीचे पांच बॉलर हो गए आपके, अवेश खान वाइस कैप्टन बनाया आपने। तो इस तरह से आप अपनी dream11 पे टीम क्रिएट कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में मैंने बात की dream11 पे आप कैसे क्रिएट कर सकते हो अपनी टीम। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर आप ज़रूर कर देना और ऐसी ही वीडियोस के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।